वाल दोस्तों आज के वीडियों में हम बात करने वाले हैं शाओमी डिवाइस के उपर शाओमी डिवाइस को लिए हो कि बहुत सारे मेरे पास सवाल आते हैं किस तरह सभी MIUI 10 यूज कर रहे हैं तो MIUI 9 में किस तरह से डाउंग्रेड कर सकते हैं क्या कुछ प्रोसेसर होता चाह क्यों downgrade आप आप करना नहीं चाहिएं वह आगे बात करेंगे क्यों नहीं को करना चाहिए हो आगे बात करेंगे लिए चाहिए वह रेड्मी नोट 5 प्रो यह रेड्मी नोट 4 हो लेटेस्ट टेक्नोलोजी का उसमें लेटेस्ट अपडेट जो आते हैं को यूज करो आप कुछ लोगों यूज तो कर लेंगे लिए बहुत सा देखने को मिल रहा है तो आप डाउंग्रेड कर लोगे तो उसम अभी चल रहा है सेम वही रहने वाला MIUI 9 में चाहिए अगर प्रूफ की बात करो तो प्रूफ आप अपने मोबाल में MIUI 9 डाउंग्रेड कीजिए तो उसके बात करके देख लीजिए अब या बोलत तो डाउंग्रेड करना तो हमें आता ही नहीं है पहली बात तो अगर आप डाउंग्रेड करने कोशिश्च करेंगे आपको MIUI 9 कोई फाइल मिल भी गई और TWIP मतलत से पीसी मतलत से अगर आप डाउंग्रेड करने कोशिश्च करेंगे तो आपका मोबाल ब्रिक हो सकता है हाला कि एंटी रोल बेक को उस जिवाइस के लिए अभी भी लगा हुआ है पैसर बाग स्ट मॉआ शर्म इब तो आपकोशिटी पैश के अब्डेट करने मिलते हैं हर महिने वह नहीं मिलेंगे अब नहीं मिलेंगए कारण यह लोग बोलेंगे और नहीं चीज़ है में स्कूरिटीट पैच के अपडेट बाई उसका बहुत बढ़ा रोल होता आपको नंबर दिखा देगा इस तारीक का इसमंत का उसका बहुत बढ़ा रोल होता है आपके डिवाइस में जो मेल्वेर्स आते हैं उनको बचाने क गड़ते तो आपकी device में कहीं ने कहीं malware आएंगे उसके लावा virus आ सकते आपकी device में उसके लावा आपको जो ने feature होते हैं उनसे वंचित रहे जाएंगे आप आप कुछ लोग बोलते हैं हाँ मुझे कोई tension नहीं है बैटरी के लिए बैटरी के लिए मैं बता दिया कोई improvement management नहीं होगा MIUI 9 में चले जाएंगे तो अभी MIUI 10 में मिल रहा से वही मिलने वाल है MIUI 9 में और फीचर्स आते हैं उनसे भी आप विकार में वंचित रहे जाएंगे तो इस वैसे में बोलना चाहता हूं आप डाउंग्रेड ना करें तो बैटर रहेगा असीधा मेरा मेरा जो वीडियो में तरे ता वीडियो पसना ब्राइक करने हैं न पूलो और वीडियो लाइक पर्गेट रकते हैं तो फिल्लाल है अब गडीजीघ's